असलामलेकुम वीवर्स आज हम टोरी के बगाएर पाइपिंग बनाना सीखेंगे इसके लिए हमें जरूरत है हम वन इंच का एक पीस लें कपड़े का वन वन इंच के दो ले लें एक में हम इसकी जो है वह स्टिच लेंगे एक पाउं का मार्जन रखके मिशीन का जो पाउं ह इसका एक पाउं का मर्जन रखके स्टिच लेंगे पूरे पीस पे हमने जो वन इंच का लिया है इस पे स्टिच ले लेनी है इसको कटकर लें इसके बाद वन इंच का एक और पीस लें और एक बड़ी सुई ले उसमें जो है वह आप त्रेड डाले इसमें दगड़ डालने के बाद थोड़ा सा दगड़ आले और इसको जो है वह उसकपने के साथ अटेच कर दें इसके बाद इस सुई को एक साइट से जो हमने पाइपिंग बनाई से इसमें डालना है इसके अंदर इंसाइट कर रहे हैं एक साइट से डालके दूसरी साइट पर हमने यह कपड़ान कालना है जैसे इसके अंदर डोरी रालते हैं ठीक है यह जो वन इंच का कपड़ा है यह हम यह बहुत असानी के साथ आपकी जो है वो शेट पर अटाइच हो जाती है अर्ड में हम आपको दिखाएंगे यह शेट पर लगी जी कैसी नजर आती है अची से नहीं इसको जो है वो आइस्दा आइस्दा खैंच के सारी पाइपिक के अदर डाल लें यहां से दूसरी सेर से हम नकाल लेंगे पिंकुन काला और इसके साथ ही वो जो कपड़ा हमने इसके अंदर डाला था वो भी निकलाएगा अब इस थ्रैड को कट कर लेंगे और हमारी इस तरह डोरी कंप्लीट हो जाएगी यह वाली पाइपिंग आप देखें डोरी वाली पाइपिंग की तरह ही लगेगी और बड़ी असानी से बन जाती है इसमें हमें जो है वो अरे कपड़ा तिर्चा कपड़ा लेने की ज़रूरत नहीं है सिंपल सीधा कपड़ा लेके इसमें हम इंसाइड कर लेते हैं यह देखें देखने में कितनी अच्छी यह डोरी लगती है अब इसको आप आराम्स प्यार होने के बाएं यह ऐसे लगती है अब शिर्ट में अटाइच होने के बाद इसकी लूप कैसी आती है वह आप देखें आपको दिखाती हूं बढ़ी सफाइस से यह बन जाती है अटाइच होने के बाद ऐसी लूप देती है अमीद है आपको बहुत असानी से यह समझ